Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे department of school education education recruitment board Punjab की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है रिक्रूटमेंट ऑफ पाँच हज़ार नौ सौ चौरानवे ETT teachers 2022 recruitment के लिए। इसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कैसे आपको आवेदन करना है इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में, और इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक जरूर करें। आपको यहां पर इससे रिलेटेड जो भी जानकारी चेक करनी है, सिलेक्शन प्रोसेस चेक करना है, एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेक करनी है, वो सारी जानकारी देखिए आपको यहां पर देखने को मिल जाती है। तो आप इस नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगी। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, एडवर्टाइजमेंट चेक कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर का, और यहाँ पर ऑप्शन मिलता है लॉगिन का। लॉगिन करने के लिए फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए तो आपको इस रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके सामने यहाँ पर ओपन होंगे, आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद आप इस डाटा को यहाँ से डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद यहाँ से प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कुछ बेसिक जानकारी है जो कि आपको फिल करनी होगी रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे नेम की। तो आपका फ्रेंड्स जो नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके फादर नेम का, तो आपको यहाँ पर फादर नेम की एंट्री करनी होगी। इसके बाद आपको देना होगा आपका मदर नेम। तो ये फ्रेंड्स आपकी बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करते समय फिल करते हैं। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, डेट मंथ आप यहाँ पर दे सकते हैं। आपका जेंडर आपको देना है, मैरिटल स्टेटस आपको देना है, आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी आप यहाँ पर जो है एंटर कर देंगे। ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जो भी मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करते हैं या फिर जो भी मोबाइल नंबर देते हैं ये आप अपने एक्टिव एंड वैलिड रखें जब तक ये प्रोसेस कंप्लीट होती है। इसके बाद पंजाबी टेंथ लेवल में आपने पढ़ी है नहीं पढ़ी है तो ये पढ़ा होना ज़रूरी है, इसलिए आप यहाँ पर यस करेंगे। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में अगर आपने वर्क किया है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। पी एस टेट जो आपका यहाँ पर है वो आपका क्लियर होना ज़रूरी है, तो आप यहाँ पर यस करेंगे और उसके बाद यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर लेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड आपको मिल जाता है। तो जो रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड आपको मिला है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे अपने पोर्टल पर या डैशबोर्ड पर, और पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद अब आपको यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी होगी। सबसे पहले है बैंक का नाम। तो आपका जो भी बैंक है उसका जो आईएफएससी कोड है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आईएफएससी कोड अगर आपको नहीं पता है तो आपकी बैंक की जो पासबुक होती है उस पर फ्रेंड्स ये डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएंगी। और अगर आप उस पर भी नहीं चेक कर पा रहे हैं तो आप गूगल पर जाएंगे तो अपनी ब्रांच को सेलेक्ट करें या सर्च करें और उसके बाद अपनी ब्रांच जब आप सर्च करेंगे तो उसमें आपको आईएफएससी कोड मिल जाएगा। तो आपका फ्रेंड जो आईएफएससी कोड है वो आपको एंटर करना है, आपका अकाउंट नंबर एंटर करना है। आईएफएससी कोड एंटर करने के बाद ऑटोमेटिक ब्रांच नेम और बैंक का नाम आपका यहाँ पर आ जाएगा। नीचे है Punjab डोमिसाइल, अगर आपका है तो आप यहाँ पर यस करेंगे और उसके बाद आपका आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर देंगे 12 डिजिट का। आपका हाउस नंबर या स्ट्रीट क्या है, विलेज टाउन सिटी क्या है, तहसील क्या है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपका स्टेट कौन सा है और पिन कोड क्या है, ये आपको मेंशन करना होगा। Punjab डोमिसाइल नहीं है उस कंडीशन में आप नो करेंगे और बाकी जानकारी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो जाएगा। प्रोफाइल कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। यहाँ पर ये जेपीजी फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना होगा। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, जेपीजी फॉर्मेट में आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देंगे। तो फ्रेंड्स फाइल यहाँ पर अपलोड होने के बाद आपको देखिए प्रीव्यू मिल जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से भी इसे डिक्लेयर करेंगे और अप्रूव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तीसरा ऑप्शन है फिल एप्लीकेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिल जाता है। आपकी इनमें से जो भी कैटेगरी है जनरल, एससी, बीसी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। पोस्ट अप्लाइड सक्सेसफुल आपकी हो जाएगी। इसके बाद आपको click here to fill form का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपका फॉर्म स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा यहाँ पर देखिए जो आपका यहाँ पर वॉलंटियर वर्किंग है, अगर आप एसएसए में तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन की जानकारी आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। सबसे पहले है ट्वेल्थ, तो ट्वेल्थ में फ्रेंड्स आपकी सब्जेक्ट का नाम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे, आपका रोल नंबर आपको मेंशन करना है, ईयर ऑफ पासिंग देना है, आपके बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम आपको देना है, मार्क्स ऑब्टेन टोटल मार्क्स आपको यहाँ पर देने होंगे और आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स PSTST का जो आपका यहाँ पर सब्जेक्ट है वो आपको देना है, रोल नंबर देना है, ईयर ऑफ पासिंग देना है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी देना है, मार्क्स ऑब्टेन और टोटल मार्क्स आपको देने होंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स ईटीटी में भी आपको यहाँ पर जो जानकारी है वो आपको प्रोवाइड करनी होगी। इसकी फ्रेंड्स जो आपके पास सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करनी है। आप डिग्री पास आउट है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर उसकी जानकारी भी एंटर कर सकते हैं, बाकी ये मैंडेटरी नहीं है।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब अपने आप सब्जेक्ट्स की एंट्री करते हैं तो आप यहाँ पर डिटेल्स को एंटर कर देंगे। PSTST का फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैंडेटरी है, तो आप नोटिफिकेशन को भी ध्यान से चेक करेंगे तो आपका जो है PS TET आपका पास होना ज़रूरी है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है ETT की, तो इसमें भी फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए आपका two year elementary teachers training course आपके पास कम से कम दो साल की ड्यूरेशन का होना चाहिए, या फ्रेंड्स आपके two year diploma in elementary education आपके पास है तो ही आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो ये मैंडेटरी क्वालिफिकेशंस हैं जो आपको यहाँ पर रिक्वायर्ड की गई है। ऐसे ही फ्रेंड्स ग्रेजुएशन की जानकारी आप यहाँ पर अपनी सब्जेक्ट का नाम, roll number, year of passing, board या यूनिवर्सिटी, मार्क्स ऑब्टेन आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स जो आपके यहाँ पर बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम आएगा, इसमें फ्रेंड्स SCERT आएगा जो कि आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो जानकारी है वो मैंने फिल कर दी है सैंपल के तौर पर। इसके बाद फ्रेंड्स पे फी का ऑप्शन है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको पेमेंट करना है तो फ्रेंड्स पे फी वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा और यहाँ पर फ्रेंड्स इसके बाद आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे जिसमें देखिए कार्ड का ऑप्शन है, तो आप कार्ड यूज़ कर सकते हैं, कोई भी कार्ड आपके पास जो भी है, डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड, वो आप जानकारी फिल करेंगे। और अगर आप नेट बैंकिंग यूजर हैं तो नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर सकते हैं किसी भी बैंक की, और उसके बाद अपने पेमेंट को आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपकी प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी पेमेंट होने के बाद, और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है जो कि फ्रेंड्स आपके ETT टीचर्स पोस्ट के लिए है, जिसमें आपके पाँच हज़ार नौ सौ चौरानवे पोस्ट जारी की गई हैं, जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो पोर्टल है या फिर आपको इससे रिलेटेड जो भी जानकारी चेक करनी है, इसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Jobrasta डॉट कॉम पर। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है। और अगर फ्रेंड्स आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.